नमस्कार, आप देख रहे हैं khabri chowk.
राजधानी रायपुर में ambikapur के ट्राइबल विभाग के चालक की हत्या का मामला प्रकाश में आया था, जिसमें लूटपाट करने के इरादे से तीन आरोपियों ने चाकू से वार कर चालक की हत्या कर दी थी। मामले को लेकर पूर्व उपमुख्यमंत्री टीएस सिंहदेव ने प्रदेश के डीजीपी से भी बात की थी तथा प्रदेश में कानून के हालातों पर चिंता व्यक्त करते हुए कहा था कि अब लोगों का घर से निकलना भी मुश्किल हो रहा है। ambikapur पहुंचने पर आज पूर्व उपमुख्यमंत्री टीएस सिंहदेव ने ambikapur ब्लॉक के सरईटिकरा निवासी मृतक ईश्वर राजवाड़े के घर जाकर परिजनों से मुलाकात की तथा मामले को लेकर परिवारजनों को ढाढ़स बधाते हुए हर संभव मदद का आश्वासन दिया। इस दौरान राजवाड़े समाज के लोग भी काफी संख्या में वहां मौजूद रहे, जिन्होंने आरोपियों पर कड़ी कार्रवाई करने की मांग की है।
हाँ, ये जो रायपुर में ये दुर्घटना हुआ है, जो हत्या वाला ईश्वर राजवाड़े का, उसके संबंध में हमारे पूरे sarguja, सूरजपुर, कोरिया तीनों चारों जिला के रजवार समाज के मुखिया लोग आए हैं अपना शोक संवेदना व्यक्त करने के लिए। और सभी समाज के लोगों का मांग है कि मृतक के हत्यारे को कठोर से कठोर कारावास होना चाहिए और मृतक के परिवार को शासन के द्वारा कम से कम 25 लाख तक का क्षतिपूर्ति मुआवजा दिया जाए और उनके जो छोटे-छोटे बच्चे हैं जो स्कूल में पढ़ रहे हैं उनको शासन के द्वारा शिक्षा मुहैया, उच्च स्तरीय शिक्षा मुहैया कराया जाए, अनुकंपा नियुक्ति भी दिया जाए ताकि वो उनके बच्चों का भरण पोषण कर सकें। ये समाज है।
प्रदेश में लगातार खराब होते कानून की व्यवस्था को लेकर पूर्व मुख्यमंत्री टीएस सिंहदेव ने चिंता व्यक्त करते हुए कहा कि प्रदेश के हर हिस्से में कुछ न कुछ हो रहा है। सरकार को इन सब के प्रति गंभीरता से विचार करते हुए कानून की व्यवस्था एवं पुलिसिंग में सुधार करना चाहिए ताकि आम जनमानस में सरकार व कानून के प्रति विश्वास बढ़ सके।
अच्छा नहीं है। देखिए, घटनाएं तो ये शासन की बात नहीं रहती है, हर शासन में कुछ न कुछ होता है, लेकिन इतना ज़्यादा मेरे को ध्यान नहीं आ रहा है कि पहले कभी सुनने। और छत्तीसगढ़ में सब जगह उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम, कोई क्षेत्र ऐसा नहीं दिख रहा जहां कुछ न कुछ सामान्य से हट के एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक कोई ना कोई घटना क्रम सामने आ रहा है। ambikapur में चोरी पहले नहीं हुई हो ऐसी बात नहीं है, लेकिन अभी बात ये आती है कि लगातार शटर शटर खोल के चोरी कर ली जा रही है और सार्वजनिक ऐसी जगहों पे जहां पूरा शहर अगल-बगल बसा हुआ है, अब वो चौपाटी कहते हैं वहाँ से हो गया, दूसरे जगह से वहाँ से हो गया, तो इसमें बल मिलता है। नशा की बातें हैं, नशे पे आप नियंत्रण नहीं करोगे तो ये नशा भी इस प्रकार की घटनाओं की तरफ लोगों को ले जाता है। तो ये बहुत सारी बातें हैं जो एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं और कानून व्यवस्था सही नहीं है, अच्छी नहीं है।